पिपो सीजन 13 का आज का एपिसोड टेलेकास्ट हो चुका है आज था विकिन का बार का सैटेड़े एपिसोड जहां पर फुल ओन ड्रामा सर्प्राइज़ शौक, सल्मान खान की टाटफटकार, कुछ इंट्रस्टिंग टास्क तो वही घर में नई दोस्ती, तो दोस्तों के वीच में लड़ाई जगड़े, तो वही नई दुश्मनी की शुरुबात, तो वही प्यार भरी मुलाकात, घर में आए नए महमान और भी बहुत से ऐसी इंट्रस्टिंग चीज़े हुई, जो आज के एपिसोड को फुल ओन इंट्रस्टिंग, एंटर्टेनिंग और फुल ओन ड्रामे से भरी हुई बनाती है तो चलि आज की एपिसोड इतना ही जादा इंट्रस्टिंग रहा तो अब इसकी हाइलाइट्स के बारे में भी जान ले दे हैं आपको बता दें कि रश्मी देसाई और विशाल मिलकर फिज से पास्ता चुरा कर खा लेते हैं आधी रात में जब सभी घरवाले आराम कर रहे होते हैं तो सडन बिग बोस सभी घरवालों को गार्डन एरिया में बुलाते हैं और अब फिनाले फैबरी में होगा सभी घरवाले पहले तो इस खबर से खुश नजर आते हैं और उन्हें ये शौक मिलता है कि उन्हें पाच हफते और बिताने होंगे अपने पईवार से दूर रहकर विग बोस रश्मे और विशाल को कनफेशन रूम में बुलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि उन्होंने क्या किया है पहले तो वो थोड़ा सीरियस नहीं होते हैं लेकिन जैसे ही विग बोस का टॉन जुनते हैं वो दोनों सीरियस हो जाते हैं पिक वो सुने डाट लगाते हैं और साथ ये कहते हैं कि बाहर अनौस्मेंट की जाए कि जिन लोगों को लगजरी बजट मिला है वो बचा हुआ सामान स्टोरेज रूम में रखते हैं और जैसे ही वो लोग बाहरी अनाउस्मेंट करते हैं तो बाकी घरवालों का गुस्सा साथ पे आसमान पर होता है। इस दोरान सिधार शुकला और विशाल का जगडा हो जाता है और उनके बीच में भयंकर फाइट होती है। दूसरे को काली गलोश देना, एक दूसरे को उंगली दिखाना इन दोनों के बीच में होता है। शुकला अपने शौट्स के अंदर सोफा पर बैठे चाय पी रहे होते हैं और सड़न एंट्री होती है सल्मान खान की। सल्मान को यूँ अपने सामने देखकर सिधार्ट का हाल बेहाल हो जाता है। सल्मान खान उनके साथ थोड़ी मस्ती करते हुए नजर आते हैं और फिर सड़न बोन पर चलाते हुए नजर आते हैं। को यूचलाता हुए देखकर सभी घरवाले आ जाते हैं एकटा हो जाते हैं। सल्मान घरवालों को डाट फटकार लगाते हुए नजर आते हैं कि आप लोगों के अंदर कोई सेंस है या नहीं। आप लोगों को इतनी बार बताया गया कि विकिन का बार का शूट होनाए वाला है। सेम टाइम है फिर वे आप तयार नहीं है। यह सिर्फ केरलेसनेस है और कुछ नहीं। यह घर कभी बदल ही नहीं सकता। इसके साथ यह सल्मान खान बताते हैं कि यह सड़न मेरा टॉन चेंज हुआ ऐसा ही आपके साथ होता है जब आप घर में बात करते हैं। पाहर दर्शेकों को ऐसा ही फील होता है जब आप बात करते हैं। सिद्धार्ट कहते हैं कि सर आल विल ट्राइ तु डू मैं वैस्ट मैं नहीं चिलाओंगा। इसके बाद गर में बाकी प्रक्रियाई शुरू होती है। सल्मान खान सिद्धार्ट से कहते हैं कि अब तो जो हो गया है सो आप जाकर तयार हो जाएं। स्टब करती है। और इस डिस्टबेंस से यह होता है कि सिद्धार्ट शुकला और रश्मी देशाई का यहां पर जगड़ा हो जाता है। और वो भी सल्मान खान के सामने। सल्मान खान माहुल को देखकर बीश में कुछ बोलने का कोशिश करते हुए नजर आते हैं लेकिन यह सब चीजों को इग्नॉर करके एक दूसरे से जगड़ते हुए दिखते हैं। काफी गर्मा जाता है। सिधार्थ अपनी बात कंचिड्यू करते हुए सभी प्यादों के नाम बता देते हैं। सल्मान खान घरवालों को सिर्फ उनकी लिए दाट लगाते हैं। किसी घरवाले से कुछ खास नाज नहीं दिखते हैं। दाट फट कार्ड नहीं लगाते हैं। इसके अलावा कलस पर प्रसायद होने वाली नए शो शुभारम की स्टाक कास्ट यहां पर अपनी शो की प्रमोशन के लिए आते हैं। और साथ ही सल्मान खान इसके साथ घरवालों को एक तास देते हैं। वो उन से पूछते हैं कि जब आसिम आपके साथ थे तो आप उन्हें अपना चेला बुलाते थे। अब आप पारस के साथ हैं तो आप बताएं कि आप क्या पारस के चेले हैं। इस चीज़ को लेकर सिधार्थ और कॉलर के बीच में पांच मिनट तक कन्वर्शेशन होती है। सल्मान खान कॉलर को बताते हो नजर आते हैं कि आपको इतना बोलने के ज़रत नहीं हैं क्योंकि ये सब कुछ काठी देंगे। इसलिए इतना काफी है रहने दो। इसके साथ ही गैस्ट के तौर पर पती-पत्नी वो की स्टा कास्ट यानि की भूमी बेटनेकर, अनन्यापांदे और कर्थिक आरेन भी आते हैं और सल्मान खान के साथ खूब मस्ती करते हुए दिखते हैं। इसके अलावा गेस्ट के तोड़ पर दिव्या खोस्ला कुमार की भी एंट्री होती है वो सल्मान खान के साथ अपने गाने याद पिया की आने लगी पर डांस करते हुए नजर आते हैं जहां पर घर वाले एक बार फिर से एक दूसरे पर तीखी तलवा चलाते हुए नजर आते हैं और इसके अलावा सल्मान खान घर वालों को स्विमिंग पूल टास्क करवाते हैं जहां पर सल्मान कहते हैं कि मैं जो आंसर करूँ उसका उल्टा यानि की ना में जवाब दो तो फिर आप स्विमिंग फूल में नहीं कूदोगे इतनी सारी मस्ती और टास के बाद सल्मान खान बताते हैं कि देवोलीना भटाचार जी की तव्यत खराब है उन्हें बैड्रेस की जरुरत है इस वज़े से अभी फिलहाल के लिए देवोलीना अपना ट्रीटमेंट करवाने वाली हैं और वो अभी घर से बेगर हो रही हैं लेकिन जब वो अच्छा फील करेंगी तो वो वापस घर में आएंगी और आपके साथ कंपीट करेंगी तो इस तरह से आज के एपिसोड में देवोलीना भटाचार जी घर से चले गए हैं अपना ट्रीटमेंट करवाने के लिए तो दोस्तों ये थी बिग बोस सीजन 13 के वीकिन का वार के सैटरे एपिसोड की हाइलाइट्स और इसी तरह से इस सीजन के हर एपिसोड की हाइलाइट्स कई चटफटी तेढ़ी मसाले तार खबरे यूँ ही जानने के लिए बने रहे हमारे साथ इंडिया ट्रेंदिंग न्यूस के रिपोर्ट सब्सक्राइब करे हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए